दोस्तों, आज हम बताने जा रहे हैं ऐसी सीरीज के बारे में जो आप काफी समय से इंतजार कर रहे हैं, और वो है heeramandi. Sanjay Leela Bhansali की heeramandi का ट्रेलर आ चुका है और इस धमाकेदार ट्रेलर ने सभी को चुका दिया है। heeramandi की क्या है कहानी, हम आज आपको बताने वाले हैं। दोस्तों, आपने गंगूबाई काठियावाड़ी मूवी को देखा ही होगा, जिसमें कमाठीपुरा नाम का एक रेड लाइट एरिया दिखाया गया है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि पाकिस्तान में भी एक ऐसा रेड लाइट एरिया आया हुआ है जो शाम होते ही रंगीन हो जाता है, जिसका नाम heeramandi. heeramandi पाकिस्तान का फेमस रेड लाइट एरिया है, जिसे शाही मोहल्ला भी कहा जाता है। तो क्या है heeramandi की कहानी और भारत से उसका क्या नाता है, आइए जानते हैं। heeramandi पाकिस्तान के लाहौर में बसा एक शाही मोहल्ला है और यह फेमस रेड लाइट एरिया है जो शाम होते ही रंगीन हो जाता है। कहा जाता है कि heeramandi का नाम भारत के सिख महाराजा रणजीत सिंह के मंत्री हीरा सिंह के नाम पर रखा गया था। हीरा सिंह ने यहां पर अनाज के बाजारों को बनवाया था, जहां पर अनाज के गोदाम थे और यहीं से अनाज का आवागमन भी होता था। बाद में यह जगह धीरे तवायफ लोगों का आशियाना बन गई। कहा जाता है कि तवायफ को यहां पर सुरक्षा के हितों से लाया गया था, जिनको राजा रणजीत सिंह ने सुरक्षा प्रदान की थी। ये जगह लाहौर किले के पास में बसी थी, इसीलिए heeramandi को शाही मोहल्ला भी कहा जाता था। सब जानता है कि भारत पर मुगल सल्तनत ने कई साल तक राज किया था और इसी समय में heeramandi एरिया में तवायफ को लाकर बसाया गया था। उस समय में तवायफ को सम्मान की नजरों से देखा जाता था। मुगल काल में तवायफ लोक संगीत, नृत्य और कला से जुड़ी हुई थी, जिनका मकसद सिर्फ मनोरंजन प्रदान करना था। लेकिन जब मुगल काल खत्म हुआ और ब्रिटिश साम्राज्य शुरू हुआ तो शाही मोहल्ला बर्बाद होने लगा। धीरे धीरे शाही मोहल्ला खत्म हुआ और यह जगह रेड लाइट एरिया में बदल गई, जो आज भी पाकिस्तान के लाहौर में मौजूद है। हालांकि 1947 के बाद पाकिस्तान सरकार ने इस जगह को सुधारने और सुविधाएं दिलवाने का बहुत ही प्रयत्न किया था, लेकिन किसी भी तरह से वह लोग सफल नहीं हो पाए। सामान्य तौर पर heeramandi दिन के समय में तो एक आम बाजार की तरह दिखता है, लेकिन रात होते ही यह जगह एक रेड लाइट एरिया में बदल जाती है, जिस बात का जिक्र कलंक जैसी मूवी में भी हुआ था। और अब Sanjay Leela Bhansali real story को दिखाने वाले हे लोगों को भी काफी इंतजार है इस सीरीज का। सीरीज में सभी अभिनेत्रियों की भव्यता और अदाकारी का जौहर देखने को मिला। सीरीज में manishakoirala, sonakshi sinha, aditiraohydari, Richa Chadha, Sharmin Sehgal और संजीदा शेख तवायफों की भूमिका में हैं, जो नवाबों को अपने नियंत्रण में रखने से लेकर अंग्रेजी उत्पीड़न के खिलाफ लड़ने तक का सफर तय करती हैं। फरदीन खान, ताहा शाह बदुशाह, शेखर सुमन और अध्ययन सुमन नवाबों का किरदार निभाएंगे।